Hi Everyone, आज हम कुछ special में ब्रेसलेट्स हैं वो है ब्रेसलेट्स आज हम कुछ ब्रेसलेट्स बनाने जा रहे हैं तो यह मेरे पास एक बॉक्स है जिसके अंदे मैंने बहुत सारे बीच कलेक कर रखे हैं और मेरे पास एक प्लास्टिक का धागा है अगर आके पस नहीं है तो फिर आप रोली का धागा जो आम मंदिर में यूज करते हैं वो भी यूज कर सकते हैं हम धागा इसलिए यूज नहीं कर सकते क्योंकि वह बहुत पतला होता है और प्लेसलेट बहुत जल्दी तूट जाता है अब आपको यह बीच कलेक करने तो छोड़ करके फिर यह जो रांखियां होती उससे कलेक कर सकते हो यह अब के आप प्लास्टिक दागा में यूज कर रहे हैं तो उसको अपने हाथ के मेजरमेंट के हिसाब से हम कट कर लेंगे अब यह वाला जो दागा है मैंने लिया है उमें अपने हां से फ़र सब बढ़ा लिया है क्योंकि मुझे इसमें नौट भी बाननी है नौट भानने के लिए यह में बहुत धागा चाहिए होता है कि मैंने थोड़ा भड़ा दागा लिया अब हम इसके अंदर इंसर्ट करेंगे तो इंसर्ट करने के लिए हम अपने लिएगे और उसको भाटन की इंसर्ट करो आप जाए तो रैंडम ले इंसर्ट कर सकते हैं आप जाए तो एक पैटन की हिसाब से इंसर्ट कर सकते हैं सबसे पहले एक मैंने परपर कला कम होती विया है उसके बाद मैं बीज लगाऊंगी जो कि मेरे पास कलर फुल है और फिर मैं आपको अभी शो करती हो इसको बना कर तो ऐसे ही मैंने मेरे पास कुछ बीज से तो मैं अपको इंसर्ट कर रही हूं मैंने अभी कोई पैटन नहीं प्षी के हूं में अभी हम Anything अभी हमें पूरे ब्लेस्लिट में पूरा हमें डेकोरेट कर लेन और ये देख सकते मैंने बहुत इंसर्ट कर दीक है अब लास्त नर्ट बांद नी होती है और न बाने बहुत जल्दी टूटे ना, प्लास्टिक अधान में थूर भी दिक्कत होती है नौट बांगने में, अगर आप रोली कप्षा का यूज कर रहे हैं तो फिर वो असान से बन जाएगी, तो हम दो-तीन नौट बांग देंगे, इसके लिए आप बना रहे हैं आप उसके हाथ का मेजरमेंट पहले जरूर लेंगे तो उसको फिट ना हो तो आप पूरा अच्छे से मेजरमेंट लेके ही ब्रेसित्स बनाएं तो यह देख सके मैंने नौट बांग दी है अब हमारा एक्सेस धागा बचा है जो कि नौट बां कि एंध यह देख सकते हैं यह बहुत ही सुंदर लग रहा है अब नपरष को चाए आपकी बताती हूं तो यह देख सकते हैं यह बहुत ही सुंदर लग रहा है और हीश अधा Shled Saar बेंगे कुर आप छुछास இ आरवे करे अल इव तो प्रुमराई और समखावर प्रेशलको झाल झाल झाल